अवतार तीन के बारे में आपको जो कुछ भी जानना चाहिए, वह यहाँ है। यह फिल्म जेम्स कैमरून की कल्ट साइंस फिक्शन फ्रेंचाइजी की तीसरी किस्त है। परिवार, कमर कस लो। जेम्स कैमरून ने अवतार की अगली फिल्म, Avatar, फायर एंड ऐश के बारे में कुछ बहुत ही गंभीर बातें की हैं और मैं आपको बता दूं कि यह लोगों को चौंका देने वाली है। डी ट्री थ्री पर एंटरटेनमेंट वीकली से बातचीत करते हुए कैमरून ने बताया कि यह शीर्षक किस बारे में है और हाँ, इस बार अवतार तीन कुछ गहन क्षेत्र में प्रवेश कर रहा है। हम पेंडोरा से अब तक देखी गई किसी भी फिल्म की तुलना में अधिक गहरे, कठोर और अधिक गहन की बात कर रहे हैं। जेम्स कैमरून ने कहा, अगर आप आग को नफरत, गुस्सा, हिंसा, इस तरह की चीज़ों के रूप में सोचते हैं और राख उसके बाद की स्थिति है, तो उसके बाद क्या होता है? दुख, नुकसान, है ना? और फिर भविष्य में इससे क्या होता है? ज्यादा हिंसा, ज्यादा गुस्सा, ज्यादा नफरत। यह एक दुष्चक्र है। हाँ, आपने सही सुना। यह सिर्फ पेंडोरा का एक और सुंदर दौरा नहीं है। हम संघर्ष की उलझन और उसके साथ आने वाली भावनाओं के क्रूर चक्र में गोता लगा रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि आप सोचें कि यह कोई विनाशकारी और निराशाजनक फिल्म होगी, कैमरून हमें आश्वस्त करते हैं। मैं इसे एक डार्क फिल्म नहीं कहूंगा। मुझे लगता है कि यह पिछली फिल्मों की तुलना में अधिक अंधेरे स्थानों पर जाती है, लेकिन फिर भी यह स्पष्ट रूप से एक खुला, शानदार, भव्य रोमांच है। इसलिए जबकि चीजें गहरी और थोड़ी पेचीदा होती जा रही हैं, हम अभी भी उस क्लासिक अवतार रोमांच की सवारी के लिए तैयार हैं। 19 दिसंबर 2025 को रिलीज होने वाली Avatar fire and ash script को पलट रही है। हम अब सिर्फ जेक सुली के दृष्टिकोण पर ही नहीं टिके हैं। इस बार उनके बेटे लोक ने कथावाचक की भूमिका निभाई है। नई नज़र, नया माहौल, कहानी विकसित हो रही है और जिस तरह से हम पेंडोरा को देखते हैं वह भी बदल रहा है। और यह जान लीजिए, ऐश पीपल आ रहे हैं। कैमरून संकेत दे रहे हैं कि ये लोग चीज़ों को हिला देने वाले हैं। वह पहले कभी नहीं देखे गए तरीके से नावी में गोता लगा रहे हैं। कह रहे हैं, मैं नावी को दूसरे कोण से दिखाना चाहता हूं क्योंकि इस समय मैंने केवल उनके अच्छे पक्ष दिखाए हैं। हाँ, हम नावी को सिर्फ अच्छे लोगों के रूप में ही नहीं, बल्कि बहुत ज़्यादा जटिल लोगों के रूप में भी देख सकते हैं। Avatar the way of water ने बॉक्स ऑफिस पर धूम मचा दी। कैमरून ने अगले स्तर के ट्विस्ट की योजना बनाई। वह यहीं नहीं रुक रहे हैं। अगर सब कुछ योजना के मुताबिक रहा तो उन्होंने अवतार चार को 21 दिसंबर 2029 और अवतार 5 को 19 दिसंबर 2021 को रिलीज करने की योजना बना ली है। ओह, और ओजी कास्ट, वे वापस आ गए हैं। जेक सुली के रूप में सैम वर्थिंगटन, नेतिरी के रूप में जो सल्दाना, किरी के रूप में सिगोरनी वीवर, हाँ, वे सभी इसमें शामिल हैं। साथ ही नए पात्रों के बारे में भी चर्चा है जो सुर्खियों में छा सकते हैं। और अगर आप मिशेल योह के डेब्यू का इंतजार कर रहे हैं तो इंतजार करें, वह अवतार चार में अपनी एंट्री करेंगी।
तो अवतार फायर एंड ऐश के लिए तैयार हो जाइए। यह सिर्फ एक और अध्याय नहीं है, यह पेंडोरा पर एक नए गेम की शुरुआत है। अप्रत्याशित चीज़ों की अपेक्षा करें, नई जनजातियां, बदलते गठबंधन और एक कहानी जो सामने आने के लिए तैयार है। दिसंबर 2025 की उल्टी गिनती आधिकारिक तौर पर शुरू हो गई है।